नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप किस प्रकार से central bank of India के अंदर अपना fix deposit account online close कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि यदि आपने central bank of India में rd अकाउंट ओपन किया हुआ है और आपको किसी कारणवश rd अकाउंट को बंद करना है तो आप किस प्रकार से उसे बंद कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमें पैसों की ज़रूरत होती है और हम सोचते हैं कि हमारा जो आरडी में पैसा पड़ा हुआ है वो हमें मिल जाए, तो ऐसी स्थिति में हम अपने अकाउंट को क्लोज़ करना चाहते हैं। तो कई लोगों को परेशानी होती है, वो इसके लिए बैंक जाते हैं और वहाँ पे उनको पेपर फॉर्मेलिटीज़ करनी पड़ती हैं, समय ख़राब होता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप बिना बैंक जाए घर बैठे मात्र पाँच मिनट के अंदर अपने मोबाइल से rd अकाउंट को कैसे क्लोज़ कर सकते हैं और rd अकाउंट का सारा पैसा अपने सेविंग अकाउंट में ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको central bank of India का सेंट मोबाइल ऐप को ओपन कर लेना है। देखिए दोस्तों, जब आप central bank of India का ऐप्स को ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आता है। यहाँ पर आपको अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल देना है। अब जब हम इसे लॉगिन करते हैं तो देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आता है। यहाँ पर आप देखिए सिक्स नंबर पर आ रहा है सर्विस रिक्वेस्ट, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। देखिए जब आप सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर पर आ रहा है closure of M M D C slash R D slash F D, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। देखिए जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। इस फॉर्म को आपको फिल करना होता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट नंबर, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब ये अकाउंट नंबर सेलेक्ट करने के लिए आपको बोल रहा है कि आपको कौन सा अकाउंट को बंद करना है, तो आप उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं इस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब नीचे ऑप्शन आ रहा है क्रेडिट अकाउंट, आप क्रेडिट अकाउंट यानी कि आपका जो सेविंग बैंक खाता है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब रीज़न में आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर फाइनेंशियल प्रॉब्लम लिख देता हूँ। उसके बाद देखिए नीचे ऑप्शन आ रहा है I agree on my own to select the above mention account for credit proceed of my deposit, आपको यहाँ पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद में देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है ट्रांजैक्शन पिन, आपको यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन पिन डाल देना है। देखिए ट्रांजैक्शन पिन डालने के बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। देखिए जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आता है। यहाँ पर आपका rd अकाउंट की डिटेल आ गई है जिसको कि आप क्लोज़ करना चाहते हैं। तो क्लोज़ करने के लिए हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे।
अब देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है confirm transfer. Are you sure you want to close the deposit account number RD, yes या नो। अब मैं यस पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए जैसे मैं यस पर क्लिक करता हूँ, ये कह रहा है request has been completed successfully. अब मैं ओके पर क्लिक कर रहा हूँ। दोस्तों जैसे ही हम आरडी को क्लोज़ करते हैं, आरडी का हमारा जितना भी पैसा होता है वो सारा हमारा सेविंग अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाता है। अब देखिए मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ से आरडी खोली हुई थी और मेरी अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही गई थी, तो मैंने आपको समझाने के लिए आरडी अकाउंट खोला हुआ था और मैंने अब इसे क्लोज़ कर दिया है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आरडी का पैसा किस प्रकार से हमारे सेविंग अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। ओपन कर रहा हूँ और देखिए मैंने सेविंग अकाउंट को ओपन किया तो यहाँ पर देखिए बाईस ग्यारह दो हज़ार बीस में पाँच सौ रुपये मेरे अकाउंट में अभी अभी क्रेडिट हुए हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप घर बैठे central bank of India के ऐप्स के ज़रिए आरडी अकाउंट को ऑनलाइन क्लोज़ कर सकते हैं और आरडी अकाउंट के पैसे को सेविंग अकाउंट में क्रेडिट करा सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के संबंध में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। मेरी ये कोशिश रहेगी कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका ऐसे और वीडियो मिले तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। ठीक है दोस्तों, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।